नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से RajuSir के नाम से इस यूट्यूब चैनल के अंदर। एमसीक्यू वीडियो की इस कड़ी के अंदर एक और नया एमसीक्यू वीडियो हम लेके आए हैं HSSC CRPF VYAPAM EXAMS के पॉइंट ऑफ व्यू में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जिनको विद रैशनल हम यहाँ पे सॉल्व करने वाले हैं। तो आप लोगों से गुजारिश, फटाफट से लिंक को शेयर कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होते हैं अगर बिना सब्सक्राइब किए आपको नोटिफिकेशन नहीं मिलेगा, तो आप फटाफट से सब्सक्राइब कर दीजिए और मैक्सिमम लोगों को कनेक्ट कर दीजिए। शुरुआत करते हैं एक बेहतरीन क्लास की। आज का ये वीडियो सेशन जिसमें कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जिनको विद रैशनल हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आप अपना आंसर पुट करिए और अपने कॉन्फिडेंट को बिल्डअप करिए। हो सकता है आपका आंसर गलत हो, गलत हो तो फिर जब राइट आंसर आ जाए तो दोबारा से पुट करिए और अपने कॉन्फिडेंस को बिल्डअप करिए, क्योंकि कॉन्फिडेंस ही वो जो है आपका हथियार है जो आपको सफलता के शिखर तक पहुंचा देगा। तो शुरुआत करते हैं वीडियो सेशन की। सबसे फर्स्ट एमसीक्यू आपके सामने ये रहा। In a patient with perforated duodenal ulcer, question में क्या पूछा है, एक मरीज है, एक पेशेंट है जिसको परफोरेशन हो चुका है ड्यूडिनल अल्सर का, है ना। गैस्ट्रिक अल्सर और पेप्टिक अल्सर दो तरीके के होते हैं, गैस्ट्रिक अल्सर और ड्यूडिनल अल्सर। तो मरीज को ड्यूडिनल अल्सर था और उसका परफोरेशन हो चुका है। Which of the following you would expect to observe as the primary initial symptom? जब मरीज को ड्यूडिनल अल्सर का परफोरेशन हो जाता है तो क्या प्राइमरी जो है इनिशियल सिम्टम वहां पे देखने को मिलेगा, आप क्या सिम्टम एक्सपेक्ट करते हैं उस मरीज में? फर्स्ट ऑप्शन है फीवर, सेकंड वन है डिजीनेस, थर्ड वन है पेन और फोर्थ वन है वॉमिटिंग। परफोरेशन से संबंधित है, देखिएगा अगर किसी मरीज को ड्यूडिनल अल्सर रहेगा तो उसको वॉमिटिंग होना एक कॉमन बात है, है ना, लेकिन ये परफोरेशन का साइन नहीं है, ये तो खोटा जवाब हो गया। डिजीनेस या गिडीनेस का संबंध परफोरेशन से नहीं है। ये इनिशियली जो ड्यूडिनल अल्सर या गैस्ट्रिक अल्सर के मरीज होते हैं उनका इंटेक ही कम होता है, क्योंकि ड्यूडिनल अल्सर वाले मरीज को ज्यादातर जो है जो मरीज है उसको खाने के दो घंटे बाद में पेन होता है, तो पेन के डर से मरीज खाता नहीं है, तो नहीं खाता है उससे डिजीनेस होता है, ये परफोरेशन से नहीं होता है। और परफोरेशन का इनिशियल साइन फीवर नहीं होता है, क्योंकि फीवर लेटर ऑन जब बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो, हो जाएगा तो हो सकता है, लेकिन ड्यूडिनल अल्सर का इनिशियल जैसे ही परफोरेशन हुआ सीवियर सार्प पेन वहां पे फील होगा मरीज को, इंटेस्टाइनल पेन। तो डेफिनेटली सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है, पेन। वेरी गुड, कुछ लोगों ने ठीक जवाब दिया। पेन ड्यूडिनल अल्सर के परफोरेशन का सबसे इनिशियल साइन होता है। तो वो मरीज जो ड्यूडिनल अल्सर के साथ में है और उस मरीज को अगर सीवियर शार्प एब्डोमिनल पेन होता है तो ये इंडिकेट करता है कि वो ड्यूडिनल अल्सर जो है उसका क्या हो चुका है, परफोरेशन। तो C is the correct one. बहुत अच्छे, कुछ लोगों का जवाब ठीक था, वेरी गुड।
Trichomonal infection is caused by, question में पूछा है ट्राइकोमोनाल इन्फेक्शन किसके द्वारा होता है। यहाँ पे प्रोटोजोआ, यीस्ट, फंगस, बैक्टीरिया, चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। ट्राइकोमोनाल इन्फेक्शन, ट्राइकोमोनाल इन्फेक्शन जो है इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो रहता है वह है ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस, ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस, वेजाइनेलिस एक तरह का सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन है, एसटीआईज कहते हैं इनको, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। और जिसके अंदर जो लेडी से इन्फेक्टेड होती है उसके वेजाइनल डिस्चार्जेज जो होते हैं व्हाइट, ग्रे, येलो और ग्रीन कलर के हो जाते हैं, और फ्रोदी उसमें देखने को मिलता है, अनप्लीजेंट, अ, स्मेल होती है, नॉर्मली वेजाइनल स्पॉटिंग वहां पे बीच बीच में होती है, ब्लीडिंग होती है, जेनिटल एरिया के अंदर बर्निंग और ईचिंग के सेंसेशन रहते हैं, रेडनेस रहता है, जेनिटल एरिया स्वेलन रहता है थोड़ा, और फ्रिक्वेंटली यूरिनेशन की अर्ज होती है, यूरिनेशन के समय पेन होता है, सेक्सुअल इंटरकोर्स के दौरान पेन होता है। इस तरीके के सिम्टम जो होते हैं वो ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस के सिम्टम कहलाते हैं। और ये ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस जो है वो एक बहुत अच्छे, कुछ लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया, एक प्रोटोजोअल इन्फेक्शन है। किस तरीके का इन्फेक्शन है? प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ की वजह से होने वाला इन्फेक्शन होता है, अ, ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस और ट्राइकोमोनल इन्फेक्शन। ये ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस जो है एक प्रोटोजोआ है, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है ए, दैट इज प्रोटोजोआ। इसके ट्रीटमेंट के लिए जो ड्रग ऑफ चॉइस होती है वो किसको माना जाता है, हम पहले पढ़ चुके हैं, मेट्रोनिडाजोल। इसका ट्रीटमेंट ड्रग ऑफ चॉइस जो है वो मेट्रानिडाजोल, मेट्रोनिडाजोल जो है इसका ड्रग ऑफ चॉइस रहता है। अ, टिनिडाजोल भी दिया जा सकता है, ज्यादातर मेट्रोनिडाजोल यूज किया जाता है, इसलिए मेट्रोनिडाजोल को ड्रग ऑफ चॉइस माना जाता है ट्राइकोमोनास वेजाइनेलिस का। बहुत अच्छे, very good. Kussmaul's breathing is, Kussmaul's breathing क्या है? ऑप्शन लिखा हुआ है shallow breaths interrupted by apnoea, prolonged gasping inspiration followed by a very short usual inefficient aspiration. Third है marked rhythmic waxing and, uh, waning of respiration from very deep to very shallow breathing and temporary apnea. And last one increase rate and depth of respiration. Question ने पूछा है आपको कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग के बारे में। कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग एसिडोसिस वाली कंडीशन में देखने को मिलती है, डायबिटिक कीटो एसिडोसिस के मरीज में हम देखते हैं कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग वहां पे प्रेजेंट होती है। डी के ए लिखते हैं इसको, डायबिटीज कीटो एसिडोसिस को। और डी के ए वाली कंडीशन में कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग देखने को मिलती है। कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग के अंदर बहुत बढ़िया, कुछ लोगों ने जवाब बिल्कुल सही लिखा है। कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग के अंदर रेस्ट रेट जो होती है वो इंक्रीज हो जाती है और डेप्थ जो रेस्पिरेशन की है वो बढ़ जाती है, है ना, increase rate and depth of respiration. तो बिल्कुल करेक्ट आंसर यहाँ पे डी है। एयर हंगर के नाम से इसको जानते हैं, एयर हंगर।
जब एयर हंगरनेस देखने को मिलती है, हवा की भूख होती है बॉडी में, तो कैसे लंबे लंबे सांस डेप्थ के साथ में और फटाफट से सांस लेते हैं ताकि मैक्सिमम एयर को अंदर इनपुट किया जाए, इसको एयर हंगरनेस कहते हैं। तो डी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। Kussmaul's breathing is the increase rate and depth of respiration, ये कॉस्मॉल्स ब्रीदिंग कहलाता है। बहुत अच्छे, maximum people are correct, very good. What is the best method used to assess the temperature of an alert patient admitted to the hospital with dehydration secondary to vomiting and diarrhea? Question है, क्या पूछा है कि सबसे बेस्ट मेथड बताओ क्या असेस करने का, टेम्परेचर असेस करने का, जो मरीज अलर्ट है, एडमिट हुआ है हॉस्पिटल के अंदर, डिहाइड्रेशन है और उसका कारण है वॉमिटिंग और डायरिया। तो देखिएगा मरीज अलर्ट है, गुड, लेकिन इंपॉर्टेंट बात है कि वो डिहाइड्रेटेड है और जिसका कारण वॉमिटिंग और डायरिया है। अगर मरीज को वॉमिटिंग हो रही है तो आप ओरल टेम्परेचर नहीं ले सकते, अगर मरीज को डायरिया हो रहा है तो आप जो है रेक्टल टेम्परेचर नहीं ले सकते। तो ओरल टेम्परेचर यहाँ पे मना है। रेडियल और हीट सेंसिटिव टेप जो है वो बेस्ट मेथड नहीं हो सकते। हालाँकि सबसे बेस्ट मेथड रेक्टल को माना जाता है, लेकिन वो भी आप नहीं ले सकते क्योंकि मरीज को डायरिया हो रहा है। ओरल आप नहीं ले सकते क्योंकि मरीज को वॉमिटिंग हो रहा है। तो ये सब चीजें जब आप नहीं कर सकते तो यहाँ पे सबसे अच्छा तरीका इस मरीज के अंदर हम असेस करेंगे एक्सिलरी टेम्परेचर। तो सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। We have to assess axillary temperature in that patient जो कि जो है डायरिया और डिहाइड्रेशन हुआ उसको डायरिया और वोमिटिंग के बाद में। तो करेक्ट आंसर है C, that is axillary. Maximum people are correct, बहुत अच्छे, वेरी गुड। क्वेश्चन है histology is the study of, histology किसकी स्टडी है? सेल एंड मेम्ब्रेन्स की, ऑर्गन एंड ऑर्गन सिस्टम की, स्किन की और टिश्यू की। Histology is the study of, बहुत अच्छे, tissue. Histo word for tissue, histo word का मतलब होता है टिश्यू और लोगस वर्ड का मतलब स्टडी। तो the study of tissue is known as histology. तो करेक्ट आंसर यहाँ पे रहेगा D, study of tissue is known as histology, histologus, histology, study of tissue. बहुत अच्छे, very good. Paul Bunnell test is use in the diagnosis of, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीबी टेस्ट बोलते हैं इसको शॉर्ट में, PB test confirmative diagnostic test है कौन सी बीमारी का? CMV, cytomegalovirus infection, herpes simplex infection, infectious mononucleosis और सीए सर्विक्स। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। पॉल बुनल टेस्ट का नाम है, किस बीमारी का डायग्नोस्टिक टेस्ट है पॉल बुनल टेस्ट?
वेरी गुड, कुछ लोग ठीक पहचान पाए, बाकी कुछ लोग जवाब नहीं दे पा रहे हैं। देखिएगा पॉल बुनल टेस्ट जो है वो कंफर्मेटिव डायग्नोस्टिक टेस्ट है। इसका दूसरा नाम है मोनोन्यूक्लियर स्पॉट टेस्ट या मोनोस्पॉट टेस्ट। तो मोनो मतलब इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस, तो सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस, जिसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो है वो इप्स्टेन बर वायरस ईबीवी रहता है। और इस इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस का कंफर्मेटिव डायग्नोस्टिक टेस्ट है, रैपिड स्टेप टेस्ट बोलते हैं इसको, कंफर्मेटिव डायग्नोस्टिक टेस्ट है। Epstein Barr virus causative organism है इस बीमारी का, और कंफर्मेटिव डायग्नोस्टिक टेस्ट है पॉल बुनल टेस्ट। तो Paul Bunnell test is related to the infectious mononucleosis. C बिल्कुल करेक्ट आंसर है, इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस। नेक्स्ट है is a permanent method of sterilization. यहाँ पे क्वेश्चन ने पूछा है कौन सा स्टेरिलाइजेशन का परमानेंट मेथड है, permanent method of sterilization, which one is the permanent method of sterilization. First option यहाँ पे लिखा हुआ है डायफ्राम, सेकंड वन है MTP that is medical termination of pregnancy, third one है ट्यूबेक्टमी और फोर्थ वन है D and C dilatation and curette. Permanent method of sterilization, बहुत अच्छे, मैक्सिमम लोगों ने बिल्कुल करेक्ट जवाब दिया है। स्टेरिलाइजेशन के परमानेंट मेथड के अंदर एक आता है ट्यूबेक्टोमी और एक आता है वैसेक्टोमी। फीमेल के अंदर तो किया जाता है ट्यूबेक्टोमी, जो कि सब लोगों का करेक्ट जवाब है, सी यहाँ पे करेक्ट आंसर है। फीमेल के अंदर क्या करते हैं ट्यूबेक्टोमी, और मेल के अंदर करते हैं वैसेक्टोमी। वैसेक्टोमी जो होता है वो किया जाता है मेल के अंदर, और फीमेल के अंदर क्या किया हमने ट्यूबेक्टोमी, और ये परमानेंट मेथड है स्टेरिलाइजेशन के। डायफ्राम बैरियर मेथड की तरह काम करता है। एमटीपी जो होता है और डीएनसी जो होती है ये प्रेगनेंसी कंफर्म होने के बाद में अबॉर्ट कराने के तरीके हैं। मेडिकली हम टर्मिनेट करते हैं प्रेगनेंसी को एमटीपी में, और डीएनसी जो है डायलेटेशन एंड क्यूरेट, जब भी रिटर्न्ड प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन रह जाता है, जिसको आरपीओसी कहते हैं, रिटर्न प्रोडक्ट ऑफ कंसेप्शन, तो डीएनसी कर दी जाती है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है C, that is tubectomy. Vagus is which cranial nerve, कौन सी क्रेनियल नर्व को वेगस नर्व के नाम से जाना जाता है, ये क्वेश्चन ने पूछा है। वेगस नर्व, ऑप्शन है टेंथ, सेवंथ, नाइन्थ और fifth. Cranial nerve total number में ट्वेल्व पेयर्स होती है। क्रेनियल नर्व का पूरा सेपरेट वीडियो जो है प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा, आप जरूर देखें। क्रेनियल नर्व के नाम, उसके टाइप्स कौन-कौन से रहते हैं, है ना, क्या-क्या उनके फंक्शंस होते हैं, वो सारा डिटेल से मैंने बता रखा है, आप जरूर उसको देखें। Olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducent, facial, vestibulocochlear, glossopharyngeal और वेगस।
First, second, third, fourth, fifth, six, seven, eight, nine, ten. इसका मतलब वेगस नाम कितने नंबर पे आया? टेंथ नंबर पे। Definitely maximum people are correct, A बिल्कुल करेक्ट आंसर है। टेंथ क्रेनियल नर्व का नाम है vagus nerve. Seventh olfactory, optic, oculomotor, trochlear, trigeminal, abducens और फेशियल। तो सेवंथ का क्या नाम हो गया? फेशियल। तो ये होती है फेशियल, सेवंथ क्रेनियल नर्व, जो कि एक मिक्स टाइप की है। वेगस नर्व भी कैसी क्रेनियल नर्व है? मिक्स्ड। फेशियल भी कैसी क्रेनियल नर्व है? मिक्स्ड। मिक्स्ड का मतलब होता है इसमें सेंसरी और मोटर दोनों के फाइबर होते हैं। नाइन्थ क्रेनियल नर्व वेगस से जस्ट पहले जी ग्लोसोफेरिंजियल, नाइन्थ का क्या नाम है? ग्लोसोफेरिंजियल। और जो ग्लोसोफेरिंजियल है ये भी कैसी क्रेनियल नर्व है? मिक्स टाइप की। ग्लोसोफेरिंजियल भी कैसी है? मिक्स टाइप की। और पांचवा नाम भी यहाँ पे दिखा है फिफ्थ क्रेनियल नर्व, और फिफ्थ कौन सी है? Trigeminal. Olfactory, optic, oculomotor, trochlear और ट्राइजेमिनल। तो फिफ्थ का नाम हो गया ट्राइजेमिनल। और ट्राइजेमिनल भी कैसी नर्व हो गई? मिक्स्ड। ट्राइजेमिनल भी कैसी हो गई? मिक्स्ड। तो वेगस, फेशियल, ग्लोसोफेरिंजियल, ट्राइजेमिनल चारों ही मिक्स टाइप की क्रेनियल नर्व के एग्जांपल है। यहाँ पे दसवीं का पूछा उसका नाम है वेगस। सेवंथ पूछते तो फेशियल, नाइन्थ पूछते तो ग्लोसोफेरिंजियल और फिफ्थ पूछते तो ट्राइजेमिनल। ऑल्फैक्टरी और ऑप्टिक जो है वो सेंसरी है, और एक वेस्टिबुलो कोक्लियर जो है ये प्योर सेंसरी है। तीन ये प्योर सेंसरी होती है। ओक्यूलोमोटर, ट्रोक्लियर, एब्डुसेंट और इसके अलावा एसेसरी एंड हाइपोग्लोसल जो कि इलेवंथ और ट्वेल्थ रहती है। ये पांच जो रहती है ये मोटर है, है ना। थर्ड, फोर्थ, सिक्स्थ, इलेवंथ और ट्वेल्थ ये जो है ये तो मोटर है, और ये चार मिक्स टाइप की है और तीन प्योर सेंसरी है। इस तरीके से twelve pairs of cranial nerve वहां पे देखने को मिलती है। यहाँ पे वेगस का पूछा है तो टेंथ यहाँ पे जवाब रहेगा, ए करेक्ट आंसर है। बहुत अच्छे, very good. The interferons are, question ने पूछा है कि जो इंटरफेरॉन है वो होते हैं, क्या होते हैं interferon? What is interferons? Antigen protein, antibiotic protein, antiviral proteins, all of these. Interferon क्या होते हैं? What is interferon? Alpha interferon एक वर्ड सुना होगा आपने, है ना। जब एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स बनते हैं तो अल्फा इंटरफेरॉन उसका लाइन ऑफ ट्रीटमेंट में आता है। इंटरफेरॉन, एंटीजन एंटीबॉडी कॉम्प्लेक्स ज्यादातर कब बनते हैं? वेरी गुड, जब वायरल इन्फेक्शन होता है बॉडी में, कोई भी वायरल इन्फेक्शन, तो वायरल इन्फेक्शन में जो प्रोटीन बनेगा उसको इंटरफेरॉन बोलते हैं। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा antiviral protein, C is the correct one, है ना। इंटरफेरॉन जो होता है वो एक प्रोटीन है जो बॉडी में बिल्डअप होता है वायरस के अगेंस्ट, एंटीवायरल प्रोटीन बोलते हैं इसको। C is the correct one, बहुत अच्छे। इंटरफेरॉन एक एंटीवायरल प्रोटीन है interferon, very good, very good, बहुत अच्छे।
A natural body defence that play an active role in preventing infections is. Infection को प्रिवेंट करने के लिए कौन सी बॉडी डिफेंस मैकेनिज्म जो है वो नेचुरल रोल प्ले करती है? नेचुरल नेचुरल बॉडी डिफेंस जो कि प्ले करती है एक्टिव रोल इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने के अंदर ना, मतलब तरीका जो जो तरीका है इन्फेक्शन से लड़ने का वो वो तो है नेचुरली डिफेंस मैकेनिज्म नेचुरल है और एक्टिवली रोल प्ले करती है बॉडी में इन्फेक्शन को प्रिवेंट करने में, वो कौन सी है? Yawning, body hair, rapid eye movement और हिकपिंग। फटाफट से जवाब लिखिएगा। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। देखिएगा याउनिंग का मतलब है उबासी आना, हिकपिंग का मतलब है हिकअप्स, हिकअप होना, है ना, हिचकी आना जिसको अपन कहते हैं। तो याउनिंग और हिकपिंग जो है ये एक प्रोटेक्टिव रिफ्लेक्सेस टाइप के है, ये कोई डिफेंस मैकेनिज्म नहीं है, रिफ्लेक्सेस कहलाते हैं ये। और रैपिड आई मूवमेंट जो होते हैं ये भी निस्टगमस में देखने को मिलता है, जो कि एक अबनॉर्मल कंडीशन है। तो ये तीनों तो डिफेंस मैकेनिज्म नहीं है, नेचुरल बॉडी डिफेंस मैकेनिज्म। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर बनेगा बी। बॉडी के जो हेयर है वो इन्फेक्शन को एंट्री से प्रिवेंट करते हैं, जैसे नेजल हेयर है रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन को प्रिवेंट करते हैं, स्किन के ऊपर हेयर है स्किन के इन्फेक्शन को प्रिवेंट करते हैं। तो बॉडी हेयर जो है ये नेचुरल डिफेंस का जो है एग्जाम्पल है। बहुत अच्छे, वेरी गुड। नेक्स्ट है repair of tympanic membrane is. Tympanic membrane का रिपेयरमेंट क्या कहलाता है? टिम्पेनिक मेम्ब्रेन जो है उसको रिपेयर करते हैं, उसको क्या कहते हैं? ऑप्शन है मेरिंगोप्लास्टी, सेप्टोप्लास्टी, टिम्पेनोप्लास्टी, मेरिंगोटोमी। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का रिपेयरमेंट क्या कहलाता है? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे, मैक्सिमम लोगों ने टिम्पेनोप्लास्टी जवाब दिया है। देखिएगा प्लास्टी वर्ड रिकंस्ट्रक्शन या रिपेयरमेंट होता है। सेप्टम है नहीं, ये सेप्टम नहीं होता। सेप्टम जो है जो अपना पैलेट है उसका रिपेयरमेंट होता है, तो ये पैलेट का प्रॉब्लम तो है नहीं। तो यहाँ पे सेप्टोप्लास्टी या मेरिंगोटोमी तो है नहीं, दो वर्ड बचते हैं, टिम्पेनोप्लास्टी और मेरिंगोप्लास्टी। टिम्पेनिक मेम्ब्रेन के रिपेयरमेंट के लिए दोनों ही वर्ड काम में लेते हैं। हम वहाँ पे टिम्पेनोप्लास्टी भी करते हैं और हम यहाँ पे जो है मेरिंगोप्लास्टी भी करते हैं, लेकिन ये डिपेंड करता है कोज के ऊपर, है ना, कि उसका परफोरेशन हुआ है या क्या रीजन हुआ है। तो थोड़ा सर्जरी का तरीका अलग है। इनिशियली टिम्पेनिक मेम्ब्रेन का अगर रिपेयरमेंट पूछे तो मेरिंगोप्लास्टी होता है, और थोड़ा उसके अंदर एडवांस रिपेयरमेंट जो है वो टिम्पेनोप्लास्टी के नाम से जानते हैं। तो हालांकि आंसर दोनों ही है, लेकिन दोनों में मतलब सीधा पूछे repairment of tympanic membrane that is tympanoplasty, है ना, टिम्पेनोप्लास्टी।
मेरिंगोप्लास्टी भी इसी तरह की सर्जरी होती है। थोड़ा डिफरेंस है दोनों के अंदर कि मेरिंगोप्लास्टी इनिशियल सर्जिकल करेक्शन है और उसके अंदर टिश्यू स्कारिंग अगर हो रखी है और उसका हटा के रिपेयर कर रहे हैं तो उसको टिम्पेनोप्लास्टी कहते हैं। तो बिना स्कारिंग के उसको मेरिंगोप्लास्टी कहते हैं और टिश्यू का रिपेयरमेंट करके करे तो उसको टिम्पेनोप्लास्टी कहते हैं। तो यहाँ पे अगर सिर्फ पूछा रिपेयरमेंट ऑफ टिम्पेनिक मेम्ब्रेन तो दोनों ही जवाब बन सकते हैं, लेकिन दोनों में अगर आपको एक चूज करना है तो मेरिंगोप्लास्टी आप चूज करिए, इसलिए करेक्ट आंसर ए जाएगा। इसका मतलब ये नहीं है कि सी गलत है, इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग तो दोनों ही जवाब है, लेकिन अगर अपन थोड़ा एडवांस सोचे तो ए करेक्ट है। इनिशियल सर्जरी को मेरिंगोप्लास्टी कहते हैं, लेटर ऑन ये टिम्पेनोप्लास्टी जब स्कारिंग टिश्यू को रिमूव करके करते हैं तब ये होता है। बहुत अच्छे। Carriers are not found in, carriers किसमें नहीं पाए जाते हैं? कैरियर वो होते हैं जो डिजीज को कैरी करते हैं, है ना। कैरियर्स उनको बोलते हैं जो डिजीज को कैरी करने का काम करते हैं। तो कौन सी बीमारी में कैरियर नहीं होते ये पूछा है। टाइफाइड, वूपिंग कॉफ, डिप्थीरिया और हेपेटाइटिस बी। देखिएगा ओरोफिकल रूट है ना, पी और पू इसको बोलते हैं। ओरोफिकल रूट जो होता है आ, ये मतलब थ्रू बोल और ब्लैडर इन्फेक्टेड जो मटेरियल है वो एक इंडिविजुअल से दूसरे में ट्रांसमिट होता है। ये कैरियर का तरीका होता है। तो ये तरीका लागू होता है टाइफाइड के ऊपर, डिप्थीरिया में और हेपेटाइटिस बी में, है ना। इसमें कैरियर्स पाए जाते हैं। एक आदमी खुद कैरियर वो होते हैं जो इन्फेक्शन को कैरी करते हैं और खुद जो है वो सिम्टोमेटिक नहीं होते, उनको कैरियर कहते हैं। तो ये तीन बीमारियों में कैरियर्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन वूफिंग कॉफ, पर्टुसिस जिसको बोलते हैं, इसमें कैरियर नहीं होता है। वूपिंग कॉफ जिसको होगा उसको हो जाएगा, कैरी कोई नहीं करता है कि एक आदमी कैरियर है और वो एक से दूसरे में ट्रांसमिट करेगा, ऐसा नहीं होता है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर रहेगा B, in whooping cough there is no carrier. बाकी टाइफॉइड, डिप्थीरिया और हेपेटाइटिस बी में कैरियर पाए जाते हैं। तो करेक्ट आंसर है बी। बहुत अच्छे, कुछ लोगों का जवाब बिल्कुल सही है। Pus in the pleural cavity क्या कहलाता है? प्लूरल कैविटी में अगर पस फॉर्मेशन हो जाए तो उसको किस नाम से जानते हैं? Pleural effusion, emphysema, empyema, pyorrhoea. Pleural cavity के अंदर पस का फॉर्मेशन, पैराइटल और विसरल प्लूरा, पस फॉर्म हो गई, उसको क्या बोला जाएगा? वेरी गुड, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। It's empyema. Empyema is the pus in pleural cavity. Pleural cavity में पस का फॉर्मेशन एम्पाइमा कहलाता है। अगर वहां पे एयर भर जाए तो उसको एम्पाइसीमा कहते हैं, फ्लूइड भर जाए तो प्लूरल इफ्यूजन है, है ना। और पायोरिया जो होता है ये पस से संबंधित ही है, लेकिन प्लूरल कैविटी के पस को पायोरिया नहीं कहते हैं, है कि नहीं है? तो यहाँ पे करेक्ट आंसर है C, empyema is the pus in pleural cavity. बहुत अच्छे, बहुत ही बढ़िया। पायोरिया किसको बोलते हैं? Have you any idea about pyorrhoea? Good, कुछ लोगों कुछ लोगों ने ठीक पहचाना। पायोरिया बोलते हैं गम डिजीज को, गम, गम की बीमारी होती है ना, गम डिजीज, उसको पायोरिया बोलते हैं, गम डिजीज, है ना। आप इसको दूसरा नाम बोल सकते हैं पेरियोडोंटाइटिस, पेरियोडोंटाइटिस Periodontitis, inflammation around the gums and teeth के जो है वो इन्फ्लामेशन पायोरिया कहलाता है। एम्पाइसीमा का मतलब एयर, और ये हमने फ्लूइड पढ़ ही लिया है तो यहाँ पे ये नहीं हो सकते, इसलिए करेक्ट आंसर है सी। ए बी और डी जो है वो खोटे जवाब है, इसलिए सी बिल्कुल करेक्ट आंसर है। The part of the digestive system where no digestion take place is, digestive system के कौन से पार्ट में डाइजेशन नहीं होता है ना? Which part of digestive system have no digestion? Mouth, ileum, oesophagus और स्टोमक। चार ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम के कौन से पार्ट के अंदर डाइजेशन नहीं होता है? माउथ, इलियम, इसोफेगस और स्टोमक। बहुत बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, maximum people are correct. There is no digestion in the oesophagus, very good. C बिल्कुल करेक्ट आंसर है। इसोफेगस में किसी भी तरीके का कोई डाइजेशन नहीं होता है। माउथ के अंदर होता है, टाइलिन एंजाइम होता है और वहां पे कार्बोहाइड्रेट की स्टार्च फॉर्म जो है वो कन्वर्ट होती है, है ना। तो स्टार्च फॉर्म जो है आ, का कन्वर्जन कहाँ पे होता है? माउथ के अंदर। तो ये तो मतलब स्टार्च जो है वो पॉलीसेकेराइड है और उसका डाइसेकेराइड में कन्वर्ट होना ये कहाँ पे? माल्टोज जो बनती है डाइसेकेराइड माल्टोज, तो स्टार्च का माल्टोज में कन्वर्ट होना टाइलिन एंजाइम करता है। माल्टोज एक डाइसेकेराइड है, वो माउथ में होता है। इलियम स्टोमक के अंदर कार्बोहाइड्रेट का तो डाइजेशन नहीं होता लेकिन प्रोटीन का होता है, और इलियम के अंदर वापस इनका डाइजेशन होता है। तो ये ए बी और डी तीनों जवाब खोटे हैं क्योंकि यहाँ पे डाइजेशन होता है, लेकिन इसोफेगस में किसी भी तरीके का कोई डाइजेशन नहीं है, उसमें सिर्फ मूवमेंट होता है फूड मटेरियल का और माउथ से शिफ्ट होता है फूड मटेरियल स्टोमक के अंदर। ये एक बीच का एक पाइप है, एक कनेक्टिंग स्ट्रक्चर है जो मुंह को किससे जोड़ती है? स्टोमक से। तो ये इसोफेगस है। तो यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा? C, oesophagus. Which of the following is a mydriatic? Mydriatic का क्या मतलब होता है? माइड्रिएटिक का मतलब होता है डायलेटेशन, डायलेटेशन ऑफ प्यूपिल। जो प्यूपिल को डायलेट करती है उसको क्या बोलते हैं? माइड्रेटिक। प्यूपिल का डायलेटेशन माइड्रेटिक कहलाता है। तो कौन सी दवाई माइड्रेटिक करेगी? ऑप्शन है एट्रोपिन, नोवोकेन, एड्रीनलिन और सिल्वर नाइट्रेट। तो माइड्रेटिक वो दवाई करती है जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का रेस्पॉन्स होती है। सिंपैथेटिक एड्रीनर्जिक दवाई, क्या नाम देते हैं उसको? एड्रीनर्जिक। एड्रीनर्जिक, एड्रीनर्जिक वो ड्रग है जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का response, adrenergic response. Adrenergic response जो होता है वो जीआई सिस्टम को स्लो करता है, बाकी सारे बॉडी सिस्टम को स्पीड अप करता है। और किसी भी सर्जरी को करने से पहले ये मेडिकेशन काम में लिया जाता है।
वेरी गुड। और ये प्यूपिल को डायलेट करता है, बहुत अच्छे, very good, maximum people are correct, it's atropine sulphate. Atropine और ब्रॉन्जट्रोपिन दोनों ही एड्रीनर्जी के एग्जांपल है, और ये दवाई जो है वो सिंपैथेटिक रेस्पॉन्स देती है और प्यूपिल को क्या करती है, डायलेट। क्वेश्चन यही पूछा है कौन सी मेडिकेशन प्यूपिल को डायलेट करेगी, तो जवाब है atropine sulphate. A is the correct one. बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे। Protein synthesis occurs in, protein synthesis कहां पे होता है, है ना, where in cell where protein is synthesized, ribosome, lysosome, Golgi apparatus, endosomes. चार ऑप्शन यहाँ पे दिया है। प्रोटीन कहां पे सिंथेसिस होएगा? प्रोटीन का सिंथेसिस सेल के अंदर राइबोसोम के अंदर होता है। प्रोटीन का सिंथेसिस सेल के अंदर राइबोसोम के अंदर होता है। बहुत बढ़िया, तो डेफिनेटली यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या बनेगा, A, it's ribosome. The synthesis of protein in the cell is ribosome. तो सेल के अंदर प्रोटीन का सिंथेसिस कहां पे होता है, राइबोसोम के अंदर। तो ए बिल्कुल करेक्ट आंसर है, ribosome. Protein synthesis in cell occurs in ribosome, A is the correct one. B, C और डी खोटे जवाब है। बहुत अच्छे, बहुत ही बढ़िया। The most serious complication of fracture is, fracture का सबसे सीरियस कॉम्प्लिकेशन कौन सा है? फ्रैक्चर हुआ किसी इंडिविजुअल को तो सबसे फ्रैक्चर का सबसे सीरियस कॉम्प्लिकेशन पूछा है। इन्फेक्शन, हेमरेज, फैट एम्बोलिज्म और एयर एम्बोलिज्म। फ्रैक्चर के बाद में ये सारे ही कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, लेकिन इनमें सबसे सीरियस कॉम्प्लिकेशन यहाँ पे पूछा है। फटाफट से जवाब लिखिएगा। बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे, बिल्कुल सही जवाब है, इट्स सी, फैट एम्बोलिज्म। सबसे सीरियस कॉम्प्लिकेशन, फैट जो बोन है वो टिश्यू को वहां पे इंजुरी करता है, वहां से फैट ग्लोबुल्स बनते हैं और वो ब्लड के फ्लो में आ जाते हैं और ये जाके एम्बोलस का काम करते हैं, कहीं भी रुकावट का काम करेंगे। तो फैट एम्बोलिज्म जो है वो सबसे सीरियस और डेंजरस कॉम्प्लिकेशन के रूप में सामने आता है आ, किसी भी फ्रैक्चर वाले मरीज के अंदर। तो डेफिनेटली करेक्ट आंसर क्या बनेगा, C, it's fat embolism. Which of the following is a barrier method of contraception? Question ने पूछा है कॉन्ट्रासेप्शन का बैरियर मेथड कौन सा है, कौन सा मेथड जो है बैरियर मेथड की तरह काम करेगा कॉन्ट्रासेप्शन के अंदर। फर्स्ट है oral pills, condom, copper T और ट्यूबेक्टमी। बैरियर मेथड, कॉन्ट्रासेप्शन का barrier method. Very good, very good, बहुत अच्छे, maximum people are correct, it's condom. Condom is a barrier method of contraception. Oral pill hormonal तरीका है, copper T is the hormonal base, tubectomy is the permanent method of contraception. Barrier method होता है कॉन्डोम, तो बी यहाँ पे बिल्कुल करेक्ट आंसर है, बैरियर मेथड ऑफ कॉन्ट्रासेप्शन।
तो ये कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यू जो है आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने पढ़े। होप सो आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, कमेंट बॉक्स में अपना सुझाव जरूर डालें और इसके अलावा एक काम करें, इस चैनल और उस वीडियो को मैक्सिमम लोगों तक पहुंचाने की जिम्मेदारी उठाए, क्योंकि भगवान कृष्ण ने कहा था कि सारथी बने स्वार्थी ना बने। तो देखते हैं आप कितना जो है सारथीपन दिखाते हैं, कितने लोगों की मदद कर पाते हैं। देखिएगा, मदद करके देखिए, अच्छा लगता है। तो मिलेंगे दोबारा एक नए वीडियो नए एनर्जी के साथ में, कुछ इंपॉर्टेंट ट्रिकी और जो है रैशनलाइज एमसीक्यू के साथ में, जो मैक्सिमम आपकी मदद करेंगे इन फ्यूचर कोई भी जो nursingofficer एग्जाम रहेंगे उनके अंदर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।